हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कार कर रहा था जिसके अचानक तबियत बिगणने पर वांगर अस्पताल में लाया गया शिकित्सकों ने उसे जाज के बाद मुर्त्तक भूशित कर दिया इस घट्ना के बार मुर्त्तक के परीजिनों ने फैक्टरी मालिक पर लॉकडाउन में भी दिन रात काम कराने का आरोब लगाते हुए कारवाई की मांग की वहीं मुर्त्तक के परीजिनों को उचित मुआवजा देने की भी मांग की पुलिस ने मृत्तकों के परिजनों की रिपोर्ट पर मामला भी दच कर दिया महीं दूसरी और पाली में ट्रैक्टर और पिकप की भिड़न में ट्रैक्टर चालक सहित एक हुआ घायल घायलों को उपचायर के लिए पाली के बांगर अस्पताल में कराया भरती पिकप चालक मौके से हुआ फरार कानला से पाली आते समय हेमावास चौराहे के बीच हुआ हाथसा आज सुबे का मामला काली लाल सिंग पाली आते समय हेमावास चौराहे पर ट्रैक्टर और दूद से भरी पिकप की टकर से ट्रैक्टर चालक सहित ट्रैक्टर में बैठे एक जने गंबीर रुप से घायल हो गया सूचना पर 108 के द्वारा उपच्यार के लिए पाली के बांगर अस्पतान लाया गया जहां दोनों का उपच्यार जारी है वहें पिकप चालक फरार हो गया जानकारी के अनुसार काने लाव निवासी, ओगर राम वा गना राम ये दोनों ट्रैक्टर से पाली की ओर आ रहे थे कितब ये दूद के भरे कैमपर पिकप आगे चल रहे ट्रैक्टर को टक्कर मार दी जिसे ट्रैक्टर चालक सहित एक जना घायल हो गया दोरों का उपच्यार पाली के बांगर अस्पता के ट्रॉमा वार्ड में जारी है जागरुक टिवी के लिए पाली से खास कवर